आप सभी साथियों को मेरा नमस्कार। दोस्तों, महँगाई भत्ते के संदर्भ में एक अच्छी खबर निकल के आ रही है। अपनी स्क्रीन पे आप देख पा रहे हैं, महँगाई भत्ता बढ़ोतरी, यूपी में राज्य कर्मचारियों को जून में मिलेगा बढ़ा हुआ वेतन। लखनऊ से खबर दोस्तों, यूपी सरकार राज्य कर्मचारियों को मई महीने का वेतन जो जून में मिलेगा उसके साथ चार फीसदी महँगाई भत्ता वृद्धि का लाभ देने की तैयारी में है। इस वृद्धि से राज्य कर्मचारियों का महँगाई भत्ता अड़तीस फीसदी से बढ़कर बयालीस फीसदी हो जाएगा। पेंशनरों की महँगाई राहत में भी चार फीसदी का इजाफा होगा। वित्त विभाग ने बढ़े हुए महँगाई भत्ते के भुगतान की फाइल तैयार कर ली है। जल्द ही इस फाइल को मुख्यमंत्री के पास भेजी जाएगी। सूत्र बताते हैं कि बढ़े हुए महँगाई भत्ते का भुगतान मई माह के वेतन के साथ नगद किए जाने का आदेश इसी महीने के तीसरे सप्ताह तक किया जा सकता है। जनवरी से अप्रैल तक महँगाई भत्ते के एरियर का भुगतान सरकार पूर्व की भांति कर्मचारियों के जीपीएफ, सीपीएफ खाते के साथ ही बचत पत्रों के माध्यम से कर सकती है। जुलाई 2023 में राज्य कर्मचारी फिर से महँगाई भत्ता वृद्धि के हकदार होंगे। केंद्र की घोषणा के बाद राज्य सरकार भी अपने कर्मचारियों को इस वृद्धि का लाभ देगी। तो दोस्तों, आप जानते हैं कि वर्ष में कर्मचारियों को दो बार महँगाई भत्ते का लाभ दिया जाता है, एक तो जनवरी माह में और दूसरा जुलाई माह में। तो ऐसे में ये जनवरी माह में चार फीसदी की जो बढ़ोतरी हुई थी वो नगद रूप में आपके वेतन के साथ नहीं दिया जा रहा है। वर्तमान में आपको अड़तीस फीसदी महँगाई भत्ता दिया जा रहा है और इस चार फीसदी बढ़ोतरी के बाद अब आपका महँगाई भत्ता बयालीस फीसदी हो जाएगा। और ये जो चार प्रतिशत की बढ़ोतरी है वो इस मई माह के वेतन के साथ देने की बात हो रही है जो आपको जून में प्राप्त होने वाला है। तो निश्चित रूप से यदि ये चार प्रतिशत की बढ़ोतरी होती है तो आपके वेतन में वृद्धि होगी। ऐसे में दोस्तों आपको बता दें कि यहाँ पे जो बढ़ोतरी होनी है वो जुलाई में भी एक होनी है, जो कि वर्ष में दूसरी बढ़ोतरी होनी है। तो जुलाई की घोषणा सितंबर या अक्टूबर तक हो सकती है कि कितने प्रतिशत महँगाई भत्ता बढ़ाया जाता है, लेकिन फिलहाल ये चार प्रतिशत का महँगाई भत्ता आपको इस महीने के वेतन के साथ नगद रूप में भुगतान होने की उम्मीदें जग चुकी हैं। आइए दोस्तों देखते हैं अगली खबर को। दोस्तों अगली खबर आपकी पदोन्नति से जुड़ा हुआ है और यहाँ जो डेट बढ़ाने का सिलसिला है वो अब भी जारी है। अपनी स्क्रीन पे आप देख सकते हैं, सचिव उत्तर प्रदेश बेसिक शिक्षा परिषद प्रयागराज प्रताप सिंह बघेल जी का यह आदेश है और यह आदेश समस्त जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी उत्तर प्रदेश के लिए दिया गया है। यहाँ इस आदेश के डेट की बात करें तो आठ पाँच दो हज़ार तेईस यानी कल के डेट में आदेश निर्गत किया गया है। इस आदेश के विषय की बात करें तो उत्तर प्रदेश बेसिक शिक्षा परिषद के अधीन संचालित जूनियर बेसिक विद्यालय में अर्थात प्राथमिक विद्यालय में कार्यरत सहायक शिक्षक शिक्षिकाओं की अंतिम ज्येष्ठता सूची के संबंध में ये आदेश निर्गत किया गया है। इस आदेश में ऊपर की पंक्तियों को देखें तो पूर्व में जितने भी आदेश दिए हैं उनकी पत्रांक और डेट को यहाँ पे शो किया गया है। मूल बात पे आपको सीधे लेके चलते हैं। यहाँ बताया जा रहा है आप द्वारा शिक्षक शिक्षिकाओं द्वारा अनंतिम ज्येष्ठता सूची के सापेक्ष की गई ऑनलाइन आपत्ति का निस्तारण का कार्य पूर्ण किया गया है। शिक्षक शिक्षिकाओं द्वारा की गई ऑनलाइन आपत्तियों के निस्तारणोपरांत अनंतिम ज्येष्ठता सूची तैयार कर पोर्टल पर अपलोड प्रदर्शित किए जाने की कार्रवाई की जानी है। उक्त के संबंध में आपको निर्देशित किया जाता है कि संलग्न प्रारूप पर उत्तर प्रदेश बेसिक शिक्षा परिषद के अधीन संचालित जूनियर बेसिक विद्यालय में कार्यरत सहायक शिक्षक शिक्षिकाओं की अनंतिम ज्येष्ठता सूची दिनांक ग्यारह पाँच दो हज़ार तक अपलोड प्रदर्शित करना सुनिश्चित करें। कृपया उपरोक्तानुसार अग्रतर कार्रवाई करने का कष्ट करें। भवदीय प्रताप सिंह बघेल जी, सचिव उत्तर प्रदेश बेसिक शिक्षा परिषद प्रयागराज। तो दोस्तों यहाँ पे एक चीज़ स्पष्ट है कि यहाँ पे सिर्फ दो दिनों का ही समय दिया जा रहा है। आज नौ तारीख है, यहाँ पे फिर दस और ग्यारह यानी ग्यारह तारीख तक ये सूची अपलोड करने की यहाँ पे बात की जा रही है और कहीं ना कहीं ये सूची अपलोड हो जाती है तो पदोन्नति के संदर्भ में अग्रिम कार्रवाई हो पाएगी। और यहाँ पे जो सूची मांगी गई है उसमें खासतौर पे जो सूचनाएं लेटेस्ट मांगी गई हैं इसमें शिक्षकों से टेट पास होने की सूचना मूल रूप से मांगी गई है और यहाँ पे प्राथमिक और जूनियर दोनों का मांगा गया है कि प्राथमिक टेट आप पास हैं या नहीं, जूनियर पास हैं या नहीं और किस सन में पास हैं, इसकी जानकारी यहाँ पे मांगी गई है। तो कुछ जनपदों में यहाँ पे गूगल सीट के माध्यम से भी ये सूचनाएं मांगी जा रही हैं जो डायरेक्टली सूचनाएं बीआरसी को या फिर विभाग को प्राप्त हो सके। तो यहाँ पे गूगल सीट पे भी जहाँ पे जिन जनपदों में ये सूचनाएं मांगी गई हैं निश्चित रूप से आप फिल करके उसे दे दें। आइए हम गूगल सीट को दिखा देते हैं कि उसमें क्या क्या सूचनाएं मांगी गई हैं। दोस्तों यहाँ अपनी स्क्रीन पे आप देख पा रहे हैं गूगल फॉर्म भरने के लिए आपके व्हाट्सएप ग्रुप के माध्यम से आपके जनपद में एक लिंक प्रोवाइड कराई गई होगी। जैसे ही आप लिंक पे क्लिक करते हैं तो ये पेज आपके सामने आएगा और यहाँ आप देख सकते हैं जूनियर बेसिक विद्यालय में कार्यरत अस्थायी सहायक अध्यापक अध्यापिकाओं के संबंध में ये सूचना मांगी गई है। आपका ईमेल एड्रेस यहाँ पे शो होगा और उसके अलावा यहाँ पे आपको जो फिल करना है वो नीचे की तरफ डिटेल में दिया गया है। ईमेल एड्रेस आपका क्या है वो चीज़ यहाँ पे भरना है। क्रम संख्या जो वरिष्ठता सूची बनी है उसमें क्रमांक आपका क्या है वो चीज़ यहाँ पे देना है। इसके अलावा यहाँ पे नीचे की तरफ आएंगे तो शिक्षक शिक्षिका का नाम यहाँ पे फिल करना है। उसके अलावा पदनाम यहाँ पे पूछा गया है वो चीज़ आपको दे देनी है। उसके बाद आपकी जन्म तिथि पूछी जा रही है वो चीज़ यहाँ पे भरना है। इसके अलावा नियुक्ति तिथि आपकी क्या है वो डेट यहाँ पे शो करनी है। उसके अलावा सेवा अवधि की गणना तीस चार दो हज़ार तेईस तक यानी कि तीस अप्रैल 2023 तक आपकी सेवा का कितना समय हो गया वो समय यहाँ पे आंसर के रूप में देना है आपको। विद्यालय का नाम अपने देना है। उसके अलावा विकासखंड का नाम यहाँ पूछा गया है। नीचे की तरफ आएंगे तो यहाँ पे शैक्षिक योग्यता पूछी गई है। शैक्षिक योग्यता में आप बीए हैं, बीएससी हैं, बीकॉम है, क्या है वो चीज़ यहाँ पे मेंशन करनी है। उसके अलावा प्रशिक्षण योग्यता आपकी क्या है वो चीज़ यहाँ पे फिल कर देनी है। नीचे की तरफ आएंगे तो सबसे महत्वपूर्ण पॉइंट है टीईटी उत्तीर्ण होना। यहाँ पे हाँ या नहीं में आंसर आपसे पूछा जा रहा है और फोकस इसी पे किया गया है कि कितने शिक्षक टीईटी पास हैं। तो ऐसे में अगर टीईटी आप पास हैं तो यहाँ पे दो सूचनाएं नीचे भी मांगी जा रही हैं। प्राथमिक का उत्तीर्ण वर्ष पूछा जा रहा है, यानी जिस वर्ष आपने टेट पास किया है उस वर्ष को यहाँ पे लिखना है प्राथमिक के लिए, और यहाँ पे उच्च प्राथमिक के लिए भी वर्ष पूछा गया है किस वर्ष आपने टेट क्वालिफाई किया है, तो वो चीज़ यहाँ पे फिल कर देनी है। अब यहाँ नीचे की तरफ आते हैं तो यहाँ पे विषय वर्ग पूछा गया है। जैसे ही शेरों पे आप क्लिक करेंगे ड्रॉप डाउन विंडो खुलेगा और यहाँ से आपको अपना वर्ग सेलेक्ट करना होगा कि आप विज्ञान गणित के हैं, सामाजिक विषय के हैं, भाषा के हैं या अन्य के हैं। इसके अलावा नीचे की तरफ आप आएंगे तो यहाँ पे अनंतिम ज्येष्ठता क्रमांक पूछा गया है। तो जो आप पोर्टल पर अनंतिम ज्येष्ठता सूची अपनी देख रहे हैं, क्रमांक जो आपकी वरीयता सूची है, वरिष्ठता सूची है, उस क्रमांक को यहाँ पे फिल करना है। उसके बाद नीचे दिया गया है अनंतिम ज्येष्ठता क्रमांक आपत्ति निस्तारण के बाद, यदि आपने आपत्ति किया है तो आपत्ति निस्तारण के बाद आपका जो वरिष्ठता क्रमांक है वो क्या है वो अपने पोर्टल से देख के निश्चित रूप से यहाँ फिल कर दें। और उसके बाद लास्ट में यहाँ सबमिट बटन का ऑप्शन है, इसे सबमिट कर देंगे।
तो ये सूचना संबंधित व्यक्ति तक आसानी से पहुंच सकेगी और आगे इसमें कार्रवाई हो पाएगी। तो दोस्तों ये रहा छोटा सा अपडेट आप सभी के लिए। वीडियो अच्छे लगे तो लाइक कर दीजिएगा। इस तरह के अपडेट से आप भी जुड़ना चाहते हैं तो इस वीडियो के नीचे लिखे सब्सक्राइब बटन को प्रेस करके इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को साथ में प्रेस कर लीजिएगा ताकि मेरे लेटेस्ट वीडियोज के नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम आपको मिलते रहेंगे। तो आइए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।